उधार में फंसे पैसे लाने का सरल प्रयोग। आध्यात्म तंत्र ज्योतिष के अंतर्गत आज चर्चा करेंगे कि आपका डूबा हुआ पैसा या कोई आपसे उधार पैसे लेकर नहीं देता, यह प्रयोग करने से वह पैसा आपको प्राप्त हो सकता है। इस प्रयोग का प्रभाव हमने अनेक व्यक्तियों पर परख कर देखा है। अमावस्या से ठीक 5 दिन पहले यह प्रयोग करें। सूर्योदय से लेकर सूर्यास्त होने तक कभी भी एक कच्ची मिट्टी का ढेला लें। अपने दाएं हाथ की अनामिका उंगली से उस पर रोली चावल का तिलक लगाएं। इस पर थोड़ी दुब घास चढ़ाए। अपने बाएं हाथ को कनिष्ठिका उंगली यानी सबसे छोटी उंगली का किसी स्वच्छ पिन से एक बूंद खून निकालकर ढेले पे चढ़ाए। मन में निरंतर अपने इष्ट देव का अपने कार्य सिद्धि की प्रार्थना करते रहें। एक अखंडित पान के पत्ते पर यह ढेला रखकर इसके साथ एक मीठा बताशा तथा कुछ पैसे रख दें। अब पान सहित सारी सामग्री कहीं भी जल में छोड़ दे। यह जल नदी, नाले, तालाब आदि कहीं उपलब्ध न हो तो यह सामग्री अपने घर में किसी बड़े टब अथवा बाल्टी में भी छोड़ सकते हैं। पानी में गिरते ही ढेला, बताशा और रोली घुलनी प्रारंभ हो जाएगी। इस घुलने से पानी में हो रहे परिवर्तन में अपने देनदार व्यक्ति की छवि की कल्पना के साथ अपने पैसे मिल रहे हैं, ऐसा ध्यान करिए। यह ध्यान उस समय तक करते रहे तब तक तीनों सामग्री पूर्णतया घुल न जाए। पानी की सतह को किसी लकड़ी की सहायता से हल्के से हिलाया जा सकता है, जिससे ढेला घुलना प्रारंभ हो जाए। इसके बाद प्रयोग में आए पैसे निकालकर सारा जल कहीं पेड़ पर डाल दे, यदि आपने बाल्टी आदि में प्रयोग किया हो। दूसरे दिन यही प्रक्रिया पुनः दोहराए। दूसरे दिन कनिष्ठिका से अनामिका, रिंग फिंगर उंगली से खून निकाले। प्रयोग के बाद पैसे फिर निकालकर जल सामग्री सहित फिर कहीं पेड़ में डाल दे। ठीक ऐसे ही शेष तीनों दिन करे। अंतर केवल इतना होगा कि प्रतिदिन उंगली बदल जाएगी। पांचवें दिन अंगूठे का नंबर आएगा। उस दिन अमावस्या होगी। इस दिन तक जितने भी पैसे जमा हो जाए उनसे आटे का दिया, लाल रंग की बत्ती के लिए कच्चा सूत, दिए लिए सरसों का तेल, प्रसाद के लिए मिठाई, फल आदि स्वयं खरीद कर लाएं। रात्रि में किसी समय सूत से 4 बत्तियां बनाएं। यह दिया अपने घर के आसपास किसी भी चौराहे पर चुपके से अपनी मनोकामना बोलकर जला आए और मंदिर में प्रसाद चढ़ाए, या फिर निकट भैरवनाथ नई मंदिर में दिया जलाकर प्रसाद चढ़ाए। यदि आप सत्य के मार्ग पर है।
यदि देनदार की भावना मात्र आपको पैसे के लिए टालने की रहती हो, यदि वह पैसे वापस करने में पूर्णतया सक्षम है तो आपका डूबा हुआ रुपया आपको अवश्य मिलेगा।